नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरिस तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं जोतिश विज्ञान का हमारे जीवन पर महतुपूरण परभाव होता है जिससे हम वर्तमान और भविश्य को बहतर बनाने के उपाए जान सकते हैं इस तरह हस्त रेखा जोतिश के ज्ञान से भी इनसान के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है कहा जाता है हाथ वे बनी लकीरों में इनसान की पूरी कुंडली छीपी होती है हास्त रेखा जोतिश के अनुसार हाथ की रेखाओं से जाना जा सकता है कि इनसान आने वाली जिन्दगी में किन किन तरह की परिस्तितियों का सामना कर सकेगा हाथ की रेखाएं ना सिर्फ जिन्दगी से जूरी चीजों का रहसे खुलती है बलकि इनसान के व्यक्तित्व के बारे में भी जानकारी देती है हाथ की रेखाओं के लावा साथ पर बने निशानों से भी इनसान की चरीतर और आदतों का पता लग जाता है आज हम आपको हस्त रेखा जोतिश के अनसार बता रहे हैं यदि व्यक्ति के अंगूठे पर आधा चांद बनता है तो इसका क्या अर्थ होता है साथ ही इस विश्य में महत्तपुन जानकारी भी हम आपको देने वाले हैं हस्त रेखा जोतिश के नुसार आधर चांद का रहस से हस्त रेखा जोतिश के नुसार जिन लोगों के अंगूठे पर चांद का चिन बनता है वो मैत्री पुन्स भाव के माने चाते हैं जो हर किसी की साहिता के लिए तत्पर माने जाते हैं ऐसे लोग दिल के भी बहुत साफ होते हैं अंगूठे पर आधे चांद का निशान होना वैवाहिक जीवन के लिए शुब संकेत है और इनका शादिशुदा जीवन बहुत सफल और सुखी बीटता है हस्तरेखा जोतिश के अनुसार ऐसे लोगों को जीवन साथी भी बहुत अच्छा मिलता है जो हमेशा इनके कहे अनुसार चलता है अंगुठे पर आधे चांद का निशान धन संबंधी राज भी खोलता है जिसने पता लगता है कि इन लोगों के चीवर में कभी धन संकट नहीं आता हस्तरेखा जोतिश के नुसार ऐसे व्यक्ति समाज में बहुत ख्याती पाते हैं और खूब नाम कमाते हैं जिन व्यक्तिव के अंगुठे पर आधे चांद का निशान बनता है ऐसे व्यक्ति बहुत ही समझदार और बुद्धी मान होते हैं ऐसे व्यक्ति अपने हर कारे को शांती पूरुक से अंजाम देते हैं ये व्यक्ति हस्तरेखा जोतिश के अनुसार ये कारे को पूरा करके ह चोड़ते हैं हस्त्रेखा जोतिश के नुसार अंगुठे पर आधे चांद का निशान ये भी बताता है कि ऐसे लोग अपने परिवार जन खास कर यानि की माता पीता से बहुत प्रेम करते हैं और सब का आदर सम्मान करने में कोई कमी नहीं रख दोस्तों अगर आपको हमारी स स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब